हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अंकित मिश्रा और आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है biosphere रिजर्व। अगर मैं बात करूँ biosphere रिजर्व की तो पिछले लेक्चर में मैंने आपसे बात की हुई थी नेचुरल पार्क्स के बारे में और ये भी कहीं ना कहीं रिलेट करता है हमारे नेचुरल पार्क से ही, कहीं ना कहीं रिलेट करता है हमारे उसी टॉपिक के ऊपर। और कहीं ना कहीं आप अगर इस टॉपिक को तैयार करते हैं तो इससे भी आपके काफ़ी क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में देखने को मिल जाते हैं। अब अगर मैं बात करूँ biosphere रिजर्व की तो फिर वो चाहे यूपीएससी का एग्ज़ाम हो, फिर वो चाहे कोई कॉमन वन डे एग्ज़ाम हो, ये टॉपिक भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपने नेशनल पार्क को पढ़ा हुआ था। मैंने नेशनल पार्क में बताया भी हुआ था कि अब इस तरह के बहुत सारे ऐसे टॉपिक आने वाले हैं जो कि आपके हर एक एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। मतलब आपको इन टॉपिक को तो ज़रूर पढ़ के जाना है, बाकी आप जो पढ़िए वो तो आप पढ़िए ही सही। क्योंकि कई दफ़े क्या होता है कि ज्योग्राफी या फिर बायोलॉजी या फिर हिस्ट्री वगैरह से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं हम उसको अक्सर स्किप कर देते हैं, बट कहीं ना कहीं जो ज्योग्राफी है वो हमारे इकोसिस्टम से जुड़ी होती है, हमारे इकोलॉजी से जुड़ी होती है, इसीलिए यहाँ से क्वेश्चंस आने की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा होती हैं। इसलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं biosphere की और जानेंगे कि आखिर कैसे किसी भी एरिया को हम biosphere डिसाइड करते हैं, कैसे biosphere में कौन-कौन से एरिया पाए जाते हैं और biosphere के फंक्शंस हमारे क्या-क्या हैं, क्या हमें इससे फ़ायदा है और किस तरीके से हम इस पूरे एरिया का इस्तेमाल करते हैं, कौन-कौन से इम्पोर्टेंट biosphere हैं, कौन-कौन से नंबर वन पे हैं, कौन-कौन से नंबर टू पे हैं, कौन इनको ऑपरेट करता है, कौन इनको चलाता है, क्या इनकी स्टडी के क्या रिस्पॉन्स आते हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोग आज biosphere रिजर्व से बात करेंगे। देखिए, biosphere रिजर्व जो टॉपिक है, अगर मैं बात करूँ तो यूनेस्को की वेबसाइट पे जो है आपको biosphere रिजर्व जो है वो देखने को मिल जाएगी। ठीक है, इसके बारे में, biosphere के बारे में आपको यूनेस्को की वेबसाइट्स पे देखने को मिल जाएगा। बट अगर आप इसके बारे में डिटेल में नहीं जानते हुए अगर आप इसके बारे में थोड़ा जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको वो सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वीडियो छोटा होने वाला है, तो प्लीज़ आप लोग लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं biosphere की और बात करते हैं biosphere के इंट्रोडक्शंस के बारे में। अगर हम बात करें biosphere रिजर्व की तो biosphere रिजर्व जो होता है वो यूनेस्को द्वारा ऑपरेट किया जाता है और ये एक बड़ा सा एरिया होता है, बड़ा सा एक लैंडस्केप एरिया होता है जो कि नेचुरल और कल्चरल दोनों रूप से बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे कुछ एरिया के अंदर एक इकोसिस्टम काम करता है, वो इकोसिस्टम किसी भी तरीके का हो सकता है, वो टेरेस्ट्रियल भी हो सकता है, मैराइन भी हो सकता है, या फिर दोनों मिला करके भी हो सकते हैं। कहने का मेरे मतलब ये है, अगर आपको टेरेस्ट्रियल और मैराइन नहीं समझ में आ रहा इकोसिस्टम तो आप ये जानिए कि ऐसा इकोसिस्टम जो बिल्कुल ज़मीन पे फल फूल रहा हो, इस तरीके के इकोसिस्टम को हम लोग टेरेस्ट्रियल कहते हैं। लेकिन अगर ऐसा कोई इकोसिस्टम है जो हमारा बेसिकली वाटर वगैरह में है तो इस तरीके के इकोसिस्टम को हम लोग कोस्टल या फिर मैरीन इकोसिस्टम के नाम से जानते हैं।
तो कभी-कभी ये इकोसिस्टम दोनों पाए जाते हैं एक ही biosphere के अंदर, या फिर दोनों अलग-अलग, या फिर केवल एक ही biosphere के अंदर देखने को मिलता है। ये डिपेंड करता है कि biosphere किस तरीके का है। तो बेसिकली इसके अंदर हम लोग यही काम करते हैं जैसे हम लोग नेचुरल पार्क के अंदर करते थे, बस इसका जो एरिया है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, इसकी जो स्टडी है वो थोड़ी सी बड़ी होती है। यहाँ पे कुछ ट्राइबल भी रहा करते हैं क्योंकि एरिया इतना बड़ा होता है तो यहाँ के जो लोकल लोग होते हैं वो भी यहाँ पे, अ, रहते हैं, हम उनसे छोड़ छेड़छाड़ नहीं करते हैं, उनसे बीच में जो है कोरिलेशंस बनाने की भी कोशिश करते हैं। तो biosphere में आपको बहुत सारी चीज़ें धीरे-धीरे जानने को मिलेंगी, तो एक एक करके हम इन सारी चीज़ों को जान लेते हैं। दूसरा पॉइंट आपके सामने है कि biosphere reserve tries to balance economic and social development. The most important चीज़ है यहाँ पे कि जो हमारा biosphere होता है वो केवल और केवल आ, ऐसे ही नहीं होता है, ये हमें इकोनॉमिक बैलेंस बनाने की ट्राई किया जाता है, साथ में सोशल डेवलपमेंट को भी मेंटेन किया जाता है। Biosphere tries to balance economic and social development and maintenance of associated cultural value along with the preservations of nature. मतलब कि biosphere के अंदर हम ये कोशिश करते हैं कि भाई इकोनॉमिक बैलेंस बना रहे, सोशल डेवलपमेंट होता रहे, मतलब उस biosphere के अंदर जो भी रह रहा है, जो भी उस पूरे एरिया के अंदर कोई जनजाति अगर रह रही है तो हमें उनके सोशल डेवलपमेंट के बारे में भी सोचना होता है, साथ में हमें उनके कल्चरल वैल्यू को भी महत्वता देनी होती है। ऐसा नहीं है कि हमको पहुंचना है और उनके कल्चरल वैल्यू की कोई भी वैल्यू नहीं करनी है। तो biosphere के अंदर हमें इस बात का भी ध्यान में रखना होता है कि भाई जिस एरिया के अंदर हम लोग हैं, जैसे biosphere एक काफ़ी बड़ा एरिया होता है, तो उस बड़े एरिया में कुछ एरिया जो होता है वो बीच का कोर पोर्शन होता है जहाँ पे वन क्षेत्र होता है पूरा का पूरा, मतलब घना घना एकदम वन क्षेत्र होता है। वो एरिया के अंदर अगर कोई भी ट्राइबल रह रहा है या फिर किसी भी तरीके का कोई भी लोकल पॉपुलेशंस वहाँ पे है, छोटी मोटी कबीले वगैरह जैसे होते हैं अगर है, तो हमें उनका कल्चरल डेवलपमेंट भी करना, करना है, साथ में सोशल डेवलपमेंट भी करना है, और ताकि और along with preservation of nature, ताकि हम लोग जो नेचर वगैरह है उनको प्रॉपरली तरीके से प्रिजर्व करके रख सके, उसको क्षति नहीं पहुंचानी है। वहाँ के ना तो हमें लोकल लोगों को जो वहाँ पे बहुत दिनों से रह रहे हैं हमें उनको छवि नहीं पहुंचानी, जो वहाँ पे रहते हैं बसते हैं उनका विकास करना चाहिए, वहाँ पे उनका डेवलपमेंट करना चाहिए। तो India में बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे इस तरीके के ट्राइबल्स लोग रहा करते हैं, जनजातीय लोग रहा करते हैं। तो हमें ध्यान में रखना है कि ऐसे लोगों के साथ में सोशल डेवलपमेंट बना करके मेंटेन करके उस biosphere को डेवलप किया जाए। Biosphere रिजर्व और दस स्पेशल इन्वायरमेंट। अगर मैं बात करूँ biosphere रिजर्व की, तो thus special environment for both people and nature. अगर मैं बात करूँ biosphere रिजर्व की तो भाई यहाँ पे जो वन क्षेत्र होता है या फिर जो आ, घना एरिया होता है प्लांट और एनिमल से, ये एरिया इन्वायरमेंट के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है दोनों के लिए। अगर मैं बात करूँ पीपल के लिए तो पीपल के लिए, नेचर के लिए तो नेचर के लिए। और इसका अगर मैं बात करूँ nature and are living example of how human being and nature can coexist. और जो biosphere है वो कहीं ना कहीं एक ऐसा एग्जाम्पल शो करता है कि देख लो कि ह्यूमन और नेचर अगर एक दूसरे के साथ में एक दूसरे के रिस्पेक्ट करते हुए, नॉट अ रिस्पेक्टिंग का मतलब रिस्पेक्ट वो नहीं है मुझे पता है, बट एक दूसरे का सम्मान करते हुए, ऐसा नहीं कि आप पाए और पेड़ों को आप काट दिए, नहीं ऐसा नहीं, प्लांट को सम्मान करते हुए, मतलब अगर प्लांट को कोई नुकसान पहुंचाने आए तो वो लोग उसकी रक्षा भी कर सके। ये रिलेशनशिप हमें biosphere रिजर्व में देखने को मिलता है। biosphere रिजर्व के अंदर हमें ह्यूमन और नेचर के बीच में जो रिलेशनशिप है वो हमें वहाँ पे देखने को मिलता है। और ये वहाँ पे ज़रूरी भी होता है क्योंकि जो प्लांट की नीड है बचाना, उसको वहाँ पे नए नए प्लांट को ग्रो कराना या फिर तमाम तरह की चीज़ें, वो प्लांट नेचर के लिए ये किया करते हैं। एनिमल को नहीं मारना है, वहाँ के एनिमल को बिल्कुल टच नहीं करना है आपको जब तक वो आपको मारने के लिए ना जाए। आत्मरक्षा दूसरी चीज़ होती, बट आप ऐसे ही नहीं किसी एनिमल को, मान लो हाथी है तो आप हाथी के दांत को निकाल करके बेचना शुरू कर दो, ये सब काम वहाँ पे आप नहीं कर सकते हो। आप जो है प्रॉपरली उनके साथ में रहो, उनके साथ में चलो, नेचर के साथ में चलो, इकोसिस्टम बिल्ड करो, देखो उसके कितने फ़ायदे निकल करके आते हैं। तो वो चीज़ हमें biosphere रिजर्व के अंदर देखने को मिलती है। तो I think अभी तक आप लोग जो है इंट्रोडक्शन समझ गए होंगे biosphere का कि biosphere एक ऐसी जगह है जहाँ पे हमें आ, लोकल लोगों को साथ में लेकर के सबको, मतलब उस जोन में जो भी चीज़ें आती हों हमें उसके साथ में चलना है। हमें अपने biosphere का जो मेन कोर पोर्शन होता है, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा कोर पोर्शन वगैरह क्या होता है, जो मेन हमारा पोर्शन होता है उस पोर्शन को कोई भी नुकसान, मतलब पूरे biosphere में हमें किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना है जब तक कि कोई हम पे अटैक ना कर दे या सेल्फ डिफेंस के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अपव्यय उसका नहीं करना है। हम इस तरीके के इन्वायरमेंट को जहाँ पे इकोसिस्टम बिल्ड होता है, जहाँ पे एनिमल होते हैं, कई तरह के प्लांट होते हैं, तो ये जहाँ पे बिल्ड होता है इस तरह का रिलेशनशिप, वही हमारा biosphere होता है। और ये जोन बहुत बड़ा होता है, ये बात आप ध्यान में रखेंगे। अब अगर वहीं पे हम लोग बात करें यहाँ पे कि biosphere को हम बनाते कैसे हैं, मतलब क्राइटेरिया क्या होता है biosphere रिजर्व बनाने का, तो द नंबर वन इज है कि a site must contain protected and minimally disturb core area. तो भाई देखिए, सबसे पहले आपको एक काम ये करना है कि कोर एरिया को समझ लेना है। थोड़ा सा मैं इस डायग्राम को बताऊंगा, बाद में डिटेल में बताऊंगा। देखिए जो बीच का जो एरिया होता है ना, ये जहाँ पे पूरी वेजिटेशन आपको दिखाई देती है, यही वो एरिया होता है जहाँ पे एनिमल और प्लांट्स रहते हैं, जहाँ पे आप चीज़ों को प्रिजर्व करते हैं, जहाँ की चीज़ों को आपको छेड़छाड़ करने का अधिकार नहीं होता है। इसी एरिया को हम लोग कोर एरिया कहते हैं। और अगर आप इसमें देखिए तो आप इस एरिया में केवल और केवल रिसर्च कर सकते हैं, यहाँ पे अपना कोई घर नहीं बना सकते हैं। ट्राइबल्स यहाँ पे रह सकते हैं, ट्राइबल्स में यहाँ पे अगर रहना जानते हैं तो वो रह सकते हैं, वो उनकी जनजाति है यहाँ की, उनको कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, नंबर वन। नंबर दूसरा दू, दूसरा एरिया जो ब्लू कलर से शो किया गया है वो हमारा बफर जोन है। इस जोन को हम लोग क्या कहते हैं? इस जोन को हम लोग बफर जोन कहते हैं। और बफर जोन में आपके एजुकेशनल रूप से आप जा सकते हैं, अगर आप स्टडी करना जा रहे हैं उस पूरे एरिया की तो आप जा सकते हैं। दूसरा ह्यूमन सेटलमेंट, यहाँ पे कुछ रिजॉर्ट वगैरह भी बनाए जाते हैं तो आप वहाँ पे भी जा सकते हैं। बाद में टूरिज्म के लिए तो इस्तेमाल किया ही जाता है घूमने फिरने के लिए, बट इस बात का खास ख्याल रखा जाता है कि आप उस कोर एरिया के अंदर एंटर नहीं करेंगे, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे एनिमल होते हैं जो रहते हैं, जैसे शेर, चीता, जिसको भी वहाँ पे प्रिजर्व करके रखा गया है, जिसके भी इकोसिस्टम को वहाँ पे बनाया जा रहा है, आप उसको जाके डिस्टर्ब नहीं करेंगे। ये स्ट्रिक्टली होता है। और जो ऐसा एरिया होता है भाई उसी को हम biosphere की कैटेगरी में रख सकते हैं, अदरवाइज नहीं। और तीसरा एरिया भाई रिसर्च और एजुकेशन और ट्रेनिंग के लिए लिया जाता है। तो ये दूसरा एरिया होता है जिसको हम लोग बफर जोन कहते हैं। और सबसे बाहर का जो एरिया होता है वो ट्रांजिशन जोन होता है। वहाँ पे आप अपने मकान वगैरह बना सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, टूरिज्म भी जाना जाता है, क्योंकि बड़ा सा एरिया होता है तो घूमने टहलने के लिए उस एरिया को, तो जो घनी जगह होती है, जो कोर एरिया होता है, वहाँ पे केवल मनाही होती है, बाकी जगह पे आप जा सकते हैं। तो पहली चीज़ क्या होती है biosphere डिसाइड करने की कि भाई बीच में एक ऐसा एरिया होना चाहिए जिसको कोई डिस्टर्ब ना करता हो, प्रोटेक्टेड हो, मिनिमली डिस्टर्ब्ड हो, मतलब ज़्यादा डिस्टर्ब करने वाला कोई ना हो। नेचुरल नेचर कंजर्वेशन, जहाँ पे हम नेचर को कंजर्व करके रख सके भाई, ऐसा एरिया होना पहली बात तो biosphere के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ होती है core area must biogeographical unit should be large. अब बायोजियोग्राफिकल यूनिट ये होती है भाई कि देखो बायोलॉजी और ज्योग्राफी, मतलब कि जो कोर एरिया हो वो इतना एरिया हो, इतना लार्ज हो कि वहाँ एक इकोसिस्टम बिल्ड हो पाए। मतलब कि जो ज्योग्राफी है और जो एनिमल है, बायो मतलब एनिमल, ज्योग्राफी मतलब जियोग्राफिक कंडीशन, ये दोनों, ऐसा नहीं कि आदमी ज़्यादा हो जाए, पॉपुलेशन सॉरी आदमी बोल दिया, एनिमल ज़्यादा हो जाए और ज्योग्राफी कम हो जाए, मतलब कि इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि वो जो पॉपुलेशन वहाँ एनिमल की है उसको ज्योग्राफिकल प्रॉब्लम ना हो भाई, पता चला कोर एरिया में जगह ही नहीं बचा, अदरवाइज वो एनिमल जो है सर्वाइव के नेचर में आ जाएंगे और जब सर्वाइव के नेचर में आएंगे तो वो ख़त्म हो जाएंगे। तो भाई देखो सिंपली सी बात ये है कि उनको एक ज्योग्राफिकल यूनिट तय करो कि भाई इस इकोसिस्टम के लिए इतनी जगह है, तभी वो कोर एरिया जो होता है डिसाइड किया जाता है कि इनफ होना चाहिए भाई, ठीक है, मतलब पॉपुलेशंस को बढ़ाने के लिए जो है वो इनफ होना चाहिए भाई, बता दे रहे हैं। रिप्रेजेंटिंग ऑल ट्रॉफिक लेवल, क्योंकि वहां पे हर तरीके का ट्रॉफिक लेवल होता है, मतलब कि ट्रॉफिक लेवल कहने का मतलब हर्बीवोर्स भी होगा, कॉर्निवोर्स भी होगा, हर कोई वहां पे जो है वो रहेगा। तो इसीलिए भैया इकोसिस्टम बना जो बनाया जाता है ना वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है इकोसिस्टम, इसीलिए भाई जगह की कमी नहीं होनी चाहिए, ये बात। तीसरा पॉइंट जो है the involvement of local community and use of their knowledge in biodiversity preservations. अगर लोकल कम्युनिटीज़ का अगल बगल का इन्वॉल्वमेंट, इन्वॉल्वमेंट है तो वो केवल प्रिजर्वेशंस के लिए होना चाहिए, नॉलेज के लिए होना चाहिए। Areas potentials for preservation of traditional tribal और rural mode of living and harmonious use of environment. देखो भाई सिंपली सी बात है कि वहाँ के जो भी ट्रेडिशनल लोग हैं, जो ट्राइबल लोग हैं, जो रूरल लोग हैं वहाँ पे, हम उनसे जो है वो जानकारियाँ, आ, उनके ऊपर मतलब हम छोड़ देंगे एनिमल को प्रिजर्व करने की जिम्मेदारियाँ कुछ उनकी होती है, वो अपना करते हैं। साथ में हमें उनसे सीखना चाहिए कि भाई किस तरीके से वो सारी चीज़ों को किया करते हैं, और ट्राइबल्स को भाई हमें छेड़ना नहीं है। तो कुल मिला के बात इतनी मोटी मोटी बात है इन चारों पॉइंट की कि देखो भाई एक ऐसा जोन होना चाहिए जहां से आप उसकी स्टडी भी कर सको, उसकी देखरेख भी कर सको। ये भी बहुत ज़रूरी होता है भाई कि आप उस कोर एरिया की स्टडी भी कर सको, देखरेख भी कर सको। बाकी जो चीज़ें हैं, कोर एरिया होना चाहिए, इनफ ज्योग्राफिकल कंडीशंस होनी चाहिए और उसको कोई ज़्यादा डिस्टर्ब ना करे। ये नहीं कि बीच वाले कोर पोर्शन में कोई चला गया जंगल घूमने के लिए। अब अगर उसके बाद हमने जैसा कि कहा कि भाई इस पूरे डायग्राम को मैंने शॉर्ट में समझा दिया है आपको, ये डायग्राम आपको यही शो कर रहा है कि भाई देखो बीच वाला जो एरिया है इसको हम लोग कोर बोलते हैं, जो ब्लू वाला है इसको हम लोग बफर बोलते हैं, और जो ऊपर वाला है इसको हम लोग ट्रांजिशन बोलते हैं, ठीक है। और हर एरिया का अपना अलग-अलग काम है जो आपको सिंबलाइज कर दिया गया है। अब अगर हम एक एक एरिया की खासियत की बात करें तो कोर एरिया की हम लोग बात करते हैं। कोर एरिया जो होता है वो मोस्ट प्रोटेक्टेड एरिया होता है। biosphere रिजर्व सबसे ज़्यादा इसी जगह पे biosphere को जो है वो डिस्टर्ब नहीं किया जाता है। एंडेमिक प्लांट एंड एनिमल यहाँ पे रहना चाहते हैं भाई, जो विलुप्त होने के कगार पे हैं या जो खतरे में है, जो एनिमल रेड डाटा बुक में है जो एनिमल, उन एनिमल को यहाँ पे हम लोग भैया, अ, प्रिजर्व कर सकते हैं। इस जगह पे रखा जाता है ऐसे एनिमल को, या फिर इस जगह पे उन एनिमल को सिक्योर किया जाता है।
They conserve the wild relatives economic species. भाई जो भी आपके पूरे अर्थ पे जो इकोनॉमिक स्पेसीज हैं प्लांट की, एनिमल की, वो यहाँ पे रखे जाते हैं। उनके जेनेटिक रिजर्वायर्स रखे जाते हैं, मतलब जो हमारे जेनेटिकल रिस्टोरेशंस का भी काम चलता है कि भाई ऐसे एनिमल को बचा करके रखो, ऐसे प्लांट को बचा करके रखो। और साथ में यहाँ पे साइंटिफिक इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा, तो रिसर्च से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं वो कोर एरिया के अंदर हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। Core zone is protected region like a national park और सेंचुरीज। कोर रीजन जो होता है वो पूरी तरह से प्रोटेक्टेड होता है, आप इसके अंदर ऐसे ही घूमने नहीं जा सकते हैं। Under the wild life act 1972 it is kept free from human interference. इसको जो है ह्यूमन इंटरफेरेंस से बचा करके रखा जाता है, आप इसमें दखलंदाजी नहीं कर सकते हैं। वहीं पे अगर दूसरी तरफ हम बात करते हैं बफर जोन की, जो ब्लू कलर का जो जोन होता है उसको हम लोग बफर जोन कहते हैं। अब ये जो बफर जोन होता है ये कोर जोन को पूरी तरह से घेरे हुए रहता है। अब ये जो जोन होता है ये कहीं ना कहीं रिस्टोरेशंस के लिए, लिमिटेड टूरिज्म के लिए, मतलब बहुत ज़्यादा टूरिज्म यहाँ पे नहीं आ सकता है। आपको टूरिज्म पे आइए लेकिन आपका कोई अर्थ होना चाहिए, कोई मतलब होना चाहिए, आप ऐसे ही टूरिज्म के लिए यहाँ पे नहीं आ सकते हैं। तो पहली चीज़ तो आपको इस बात को यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि आप नॉर्मल टूरिज्म के लिए ही यहाँ पे आ सकते हैं। फिशिंग के लिए, ग्रेजिंग के लिए, एटसेट्रा के लिए भैया आपको यहाँ पे परमिशन ले करके आनी पड़ेगी, बट आप आ सकते हैं। ग्रेजिंग के लिए भी आ सकते हैं भाई, घास वास चराना है अगर आपको अपनी कैटल का तो भाई आप उसके लिए भी यहाँ पे आ सकते हैं। Which are permitted to reduce its effect on core zone. लेकिन आप इस बात का ध्यान में रखिए कि आपको कोर जोन की तरफ नहीं जाना है। Research and educational activities are to be encourage. यहाँ पे आप रिसर्च और एजुकेशनल एक्टिविटीज़ पूरी तरीके से कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम लोग बात करें ट्रांजिशन जोन की, तो ट्रांजिशन जोन सबसे बाहर का जोन होता है और इस जोन के अंदर ह्यूमन रहा करते हैं। आप घर वगैरह भी बना सकते हो, सेटलमेंट कर सकते हो, फॉरेस्ट वगैरह यहाँ पे अच्छे होते हैं। तो यहाँ का जो इकोनॉमिक यूजेज है वो आप अच्छी तरह से कर सकते हो और इस रीजन का हर एक चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आप ट्रांजिशन रीजन नहीं कर सकते। ट्रांजिशन रीजन टूरिज़्म को लेकर के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है और जो लोग आते हैं जाते हैं भाई वहाँ का एटमॉस्फेयर काफ़ी अच्छा होता है, खूबसूरत होता है, तो इसलिए ट्रांजिशन जोन्स इस तरह का होता है। तो बट आपको वही चीज़ है कि इंटरफेयर नहीं करना है। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं अब अपने इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में, तो कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कि फंक्शंस क्या क्या हैं biosphere के, तो भाई देखो biosphere के जो फंक्शंस हैं ना वो तीन कैटेगरीज में डिवाइड किए गए हैं। नंबर वन कैटेगरी है कंजर्वेशन। कौन सी कैटेगरी है? कंजर्वेशन है। कंजर्वेशन का मतलब ये होता है, नंबर वन पॉइंट आपका है कंजर्वेशन का कि managing biosphere reserve genetic resources, endemic species और इकोसिस्टम एंड लैंडस्केप्स। मतलब कि ये इसका इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं, किसी भी चीज़ को कंजर्व करने के लिए, रिजर्व करने के लिए किया जाता है। जैसे जेनेटिक रिसोर्सेज को रिजर्व किया जाता है, एंडेमिक स्पेसीज को वहाँ पे रखा जाता है, इकोसिस्टम को मेंटेन करके रखा जाता है और लैंडस्केप को भी बचा के रखा जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो कंजर्वेशंस के अंदर आती हैं। दूसरा पॉइंट है कि इसमें जो है इट में प्रिवेंट मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस biosphere रिजर्व ने क्या किया कि आदमियों और जानवरों के बीच में जो लड़ाई चल रही थी, आदमियों और जानवरों के बीच में जो लड़ाई चल रही थी, उस लड़ाई को क्या कर दिया इसने, रोक दिया। नंबर वन चीज biosphere ने कहा भाई हमको वहां पे आदमियों को जाने ही नहीं देना है उस biosphere रिजर्व के अंदर, तो भाई ना तो वो जाएंगे ना तो वहां लड़ाई होगी। बट एक बार एक घटना हुई है जिसको कि बताया था कि भाई इसके बाद आदमी और जानवर का मिलाप ना हो तो ज़रूरी है, क्योंकि एक टाइगर थी जिसका नाम था अवनी, वो टाइगर जो थी उसको मार गिराया गया अवनी को। और ये जो अवनी थी आपकी, ठीक है, ये जो अवनी थी आपकी, who was so dead when the turn man eater, क्योंकि ये जो है आदमी को खाने जा रही थी और इसको जो है मार के गिराया गया। तो अक्सर ऐसी कंडीशन आती है कि ह्यूमन बीइंग आ, कई तरीके से क्या करते हैं, एनिमल को मार देते हैं। बहरहाल ये घटना तो सच है, बट ऐसी बहुत सारे एनिमल्स ऐसे होते हैं जिसको ह्यूमन अपने भलाई के लिए नहीं, अपनी मतलब ऐसे मौज के लिए मार देता है, मनोरंजन के लिए मार देता है। तो उस कंडीशंस में कभी-कभी अपने अधिकारों का उल्लंघन करता है ह्यूमन, ठीक है। Along with the wild life culture and customs of tribal also protected. भाई सीधी सी बात है कि इससे हम लोग जो भी वहाँ के जनजातीय ट्राइबल्स हैं या फिर जो भी हमारे एनिमल्स हैं, हम भाई उनको यहाँ पे प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं। जो वहाँ का कल्चर है जनजातीय लोगों का, वो वहाँ पे प्रोटेक्ट करके हम रख सकते हैं। दूसरा यहाँ पे डेवलपमेंट के दृष्टि से हम इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, promoting economic and human growth. भाई सीधी सी बात है कि अगर हम लोग biosphere को बचा के रखेंगे तो भाई हमारा जो क्लाइमेट है, टेम्परेचर है, इकोलॉजी है, लेवल है, वो सभी क्या होगा, कहीं ना कहीं मेंटेन रहेगा। नंबर वन चीज़। ह्यूमन की ग्रोथ होगी भाई, सीधी सी बात है, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, ह्यूमन की ग्रोथ होगी, हर चीज़ है भाई, ठीक है। तो डेवलपमेंट यहाँ पे ये है ह्यूमन की भी और साथ में इकोलॉजी की भी, मतलब हमारे इकोसिस्टम की भी। It seeks to strengthen three pillars of sustainable development, social, economic and protection the environment. तीन पिलर बेसिकली होते हैं किसी भी स्थायित्व डेवलपमेंट के, वो होते हैं सोशल, इकोनॉमिकल और प्रोटेक्शन। भैया अगर आपको सोशल ग्रोथ मिल रही हो तो भी आपका भैया इम्पोर्टेंट है, अगर इकोनॉमिकल मिल रही हो तो और अच्छा है, और प्रोटेक्शन मिल रही है तो और अच्छा है। तो हमें जो है इस biosphere रिजर्व से ये तीनों चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। उसके बाद तीसरा पॉइंट है आपका लॉजिस्टिक सपोर्ट। अब लॉजिस्टिक सपोर्ट क्या होता है? इस biosphere से हमें रिसर्च करने का मौका मिलता है, इन्वायरमेंटल एजुकेशंस को सीखने का मौका मिलता है, ट्रेनिंग करने का मौका मिलता है, मॉनिटरिंग करने का मौका मिलता है, साथ में national and international conservation and sustainable development करने का भी जानकारी मतलब या फिर ट्रेनिंग हमें दी जाती है। तो biosphere रिजर्व के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि इनके क्या-क्या फंक्शन हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि India के अंदर कौन-कौन से biosphere रिजर्व मौजूद हैं। तो India के अंदर हम बात करें तो 18 biosphere रिजर्व जो है India के अंदर आपको दिखाई देते हैं, जिसमें से जो सबसे पहले नंबर पे है वो है हमारा कोल्ड डिजर्ट हिमाचल प्रदेश में है। नंबर दूसरा है नंदा देवी उत्तराखंड में, तीसरा है, है हमारा कंचनजंगा जो कि सिक्किम में है, और चौथे नंबर पे है हमारा देहांग देबांग अरुणाचल प्रदेश में, मानस जो है वो असम में है, डिब्रू जो है वो आपका असम में है, और नौकरेक जो है वो मेघालय में है, पन्ना जो है वो मध्य प्रदेश में है, पंचमढ़ी आपका मध्य प्रदेश में है, अ, अ, अचानक मार अच्छा अमरकंटक जो है, आ, आप देख लीजिएगा नाम बड़े अजीब हैं, अमरकंटक जो है वो आपका मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में है। तो आप एक चीज़ देखिए कि मध्य प्रदेश को हम लोग हमेशा ये चीज़ जानते हैं कि मध्य प्रदेश का जो एरिया है आ, वो बहुत बड़ा एरिया है, तो इसीलिए वहाँ पे जो आबादी है उतनी नहीं है। तो मध्य प्रदेश में आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पे आ, देखने को मिल रहे हैं biosphere रिजर्व, तो आप इस बात को अंडरलाइन कर लीजिएगा। सवाल पूछ सकता है कि किस प्रदेश में ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो कच्छ गुजरात में है, सिमिपल उड़ीसा, सुंदरबन वेस्ट बंगाल, सेसेचेलम आंध्र प्रदेश, अगस्त्यामला कर्नाटक, तमिलनाडु, नाडु केरला, तमिलनाडु केरला और नीलगिरी तमिलनाडु केरला और गल्फ ऑफ मन्नार तमिलनाडु और great Nicobar Andaman and Nicobar island. तो ये हैं हमारे सभी नाम जिनके बारे में मैंने बताया, और ये सभी जो हैं वो हमारे India के biosphere रिजर्व है। अगर हम बात करें इंटरनेशनल लेवल पे जा करके, जिसको यूनेस्को बेसिकली जो है वो आइडेंटिफाई करती है, तो अगर हम उस तरीके से बात करें तो टोटल eleven biosphere reserve of India which have been recognise internationally under man and biosphere reserve programme. तो ये आदमियों के अंडर में है, आ, मतलब उस पर स्टडी करते हैं। The first one is Nilgiri, Gulf of Mannar, Sundarban, Nanda Devi, Nokrek, Pachmarhi, Similipal और अमरकंटक, ग्रेट निकोबार और अगस्त्यमला और कंचनजंगा। अभी अभी इसको ऐड किया गया है। तो आप ये सभी जितने भी हमारे आ, आ, biosphere रिजर्व हैं, ये सभी biosphere रिजर्व जो हैं वो man under man and biosphere reserve programme के अंदर ऑपरेट किए जाते हैं। तो आशा है कि आपको ये जानकारी काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट लगी होगी और समझ में आ गया होगा कि आखिर biosphere क्या होता है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। और जैसा कि मैंने कहा कि इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको मैंने मिस किया हुआ है, ठीक है, और मेरा मन है कि मैं आपको बताऊं, बट अगर आप हो सके तो आ, किसी भी यूपीएससी के एग्ज़ाम की वेबसाइट्स पे जा कर के आप चेकआउट कर सकते हैं। ये टॉपिक उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बट अगर कोई बीएससी का बच्चा देख रहा है, बस भैया इतना ही नोट्स बना लो, आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.